वेलकम गाइस, जब आपको केनेडा की कोलेज ये यूनिवर्सीटी से ओफर लेटर मिल जाता है, फिर नेक्स स्टेप आता है आपकी सीट कनफर्म करने के लिए कि आपको फीस पेमेट करना है, तो हम लोग जो है वो फ्लाइवायर के तुरू पे अपना जो फीस का है वो पेम अपनी फीस ट्रांसपर कर सकते हैं, तो फ्लाइवायर में होता किया गाइस की जब भी आप फ्लाइवायर की एक रिसीट चन्रेट करोगे, तो उसमें उनका इंडिया का एक बेंक अकाउंट मेंशन किया होगा, कि पूरी डिटेल्स होगी बेंक अकाउंट की, हमें वो उस अपना जो है वो फांड उसमें ड्रांसपर करना है, तो वो जब अपना हमारा जो फांड है उनको मिल जाएगा, तो वो लोग हमारी कोलेजिस या यूनिवरसिटी के एकाउंट में ड्रांसपर कर देते हैं, तो इसके लिए कुछ 6-7 दिन का टाइम लगता है, और बहुत ही को सब मेल आएंगे, और स्टेटस आप चेक कर सकते हो, पहले हम है वो फ्लाइवर की वेब साइट पर चाहेंगे, यहाँ पर आपको पहला लिंक मिल जाएगा, फ्लाइवर का, फिर आपको एक एक एकाउंट क्रियेट करना पड़ेगा, तो उसके लिए साइन अप करेंगे, यहाँ पर आपको अपना नेम, फेमिली नेम, मतलब की लास्ट नेम, इमेल एडरेस सब कन्फर्म करके एक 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 एकाउंट क्रियेट कर दीजिए, मैंने अल्रेडी एकाउंट बने हुआ था, इसलिए मैं सीथा डाइरेक्ट लोगिन ही करता हूँ, यहाँ पर अपनी लोगिन डीटेल्स वगिरा सब आप एंटर करके लोगिन करेंगे, तो आपको एक एक एसा पेज ओपन होगा, यहाँ पर मुझने ओल्रेडी पेमेट कर दिया था, इसलिए यहाँ पर पेमेट इस्ट्री वगिरा सब दिखा रहा था, कि यहाँ पर आप पेमेट स्टेटेस चेक कर सकते हो, वगिरा सब, आपको जो है वो न्यू पेमेट करना है, फिर यहाँ पर स्क्रोल डाउन करके, अपनी कॉलेज का यहाँ पर नाम सर्च करना है, यहाँ पर आप कॉलेज का नाम सर्च करोगे, कि जैसे मेरा कॉन्फेडरेशन कॉलेज है, तो यहाँ पर तीन ओप्शन दिखा रहे थे, कि एप्लिकेशन फी है, या वस्टेल की केमपस की फी रहना के लिए, या फिर ट्यूशन फी है, तो मेरी जो है, हमारी ट्यूशन फी है, तो हम ट्यूशन फी पर सिलेक करेंगे, फिर यहाँ पर, शीक्स स्टेप में, हमारा वो इंस्ट्रक्शन सीट चन्रेट हो गया, तो सबसे पहले, कंट्री ओफ ओरिजिन, यहाँ पर जो है, हम अपना फर्स्ट ट्म का जो है, अमाउट एंटर करेंगे, वो भी कनेडियन डॉलर्स में, सेकेंड टम के लिए हम यही प्रोसेस जो है, वो रिपीट करेंगे, क्योंकि अगर 7 लैक से उपर का पेमेट होगा, एक ही बार में, तो 5% टेक्स हमें पे करना पड़ेगा, इसलिए, तो यहाँ पे बेंक ट्रांसफर, वगरा सब अलग-अलग रेट दिखाएंगे, कि अगर आप वायर ट्रांजेक्शन करेंगे, तो इतना रेट लगेगा, तो यहाँ पे सबसे एज़ी है, कि हम बेंक ट्रांसफर इन इंडियन रुपीज करेंगे, वो सिलेक्ट कर देने के बाद, आपको एक फोर्म मिलेगा, कि जहाँ पे आपको पेयर की इंफोर्मेशन मिलेगी, सपोज आप अपने मतर्स के अकाउंट में से फीस पेमेट करोगे, तो यहाँ पे उनका सारा एड्रेस, पेन नंबर वगेरा, इमेल आईडिया आप अपना किया मिलेगा, वो एंटर करना है, आप कौन से अकाउंट में से पेमेट करने वाले है, उसकी डीटेल्स सारी एंटर करनी है, फिर लास्ट स्टेप में आपको एक फ्लाइवायर का रिसीट जनरेट होगा, कि जिसमें आपका फ्लाइवायर का कौन से अकाउंट में पेमेट ही करना है वटलब की इंडियन रूपीज में ही ट्रास्फर करना है तो simply क्या करना है कि आपको एक सपोज मतर के अकाउंट में से पे कर रहे हैं तो आपको एक मतर का बेंग का चेक लेना है और उसमें वो अमाउंट जो है वो मेंशन कर देना है जो भी फ्लाइवायर के रिसीप में आपको मिलेगा सपोज 550,000 आया तो आपको 550,000 का चेक जो है वो लेके बैंक में चले जाना है और वहाँ पर simply बोलना है कि मुझे यह जो अकाउंट है उसमें RTGS या तो फिर NEFT करना है तो वो अपने एक फॉर्म देंगे उसमें आपको सारी डीटेल्स फिल करके वो चेक और वो यह फॉर्म है उनको दे देना है तो वो पेमेंट जो है वो प्रोसीड कर देंगे तो फिर दो तीन दिन के बाद आपको जो फ्लाइवायर के अकाउंट है उसमें स्टेटस अपडेट हो जाएगा कि आपका जो अमाउट है वो उनको मिल गया है और वो दो तीन दिन में आपका जो पेमेंट है वो आपकी कैनेडा की कॉलेज या यूनिवर्सिटी में ट्रास्फर मिल जाएगा तो यही सेम प्रोसेस है आप अपने सेकेंड टम के फ तो फ्लाइव väer के स्टेटस में वो पेमेंट रीसिट का एक अपडेट हो जाएगा तो वहां से आप अपनी फी रीसिट की फ्लाइवएर की जो फी रीसिट है वहां से वह आप दाउनलोड कर सकते है और अपने एजन्ट को बोल कर अपने ऑकास के पोर्टल में से भी ओफि कर सकते हैं अगर आपको ये अच्छा लगा तो अपने जो भी किनेड़